फ्रेंड्स, आज बात करेंगे कि कुछ भाइयों के यहाँ पर ऐसा क्यों होता है कि उनके ज़्यादातर जो चिक्स निकलते हैं उनके budgies पैरट के वो ग्रीन निकलते हैं मोस्टली। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसमें आपको बताएंगे कि ग्रीन चिक्स मोस्टली क्यों निकलते हैं और उससे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए। और जो भाई चैनल से नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को कर दीजिएगा ऑन। तो साथ में देख सकते हैं दोस्तों कॉलोनी का नया लुक देखें आप। हमने पूछा था अपने भाइयों से कि किस तरह का कलर कॉम्बिनेशन रखें हम अपनी कॉलोनी में, तो ज़्यादातर भाइयों ने यही कहा कि आप भाई वाइट और ऑरेंज का कॉम्बिनेशन रखें कॉलोनी में। तो भाइयों के कहे मुताबिक मैंने दोस्तों अपने birds कॉलोनी का पेंट किया है, ऑरेंज और वाइट का कॉम्बिनेशन रखा है। तो देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है कॉलोनी का लुक, और अब काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है कॉलोनी। स्टिक भी देखें आप, स्टिक पर भी वाइट पेंट कर दिया है मैंने, और देखें जो भी स्टिक लगी है कॉलोनी में उन पर वाइट पेंट कर दिया है। तो अब जो है कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा हो चुका है कॉलोनी का। birds का लुक देखें आप, birds के कलर देखें आप, ज़्यादा और निखर कर आ रहे हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं birds के कलर। तो बहुत अच्छा लुक लग रहा है कॉलोनी का हमारी। तो अब बात करते हैं दोस्तों, मोस्टली जो है बच्चे ज़्यादातर ग्रीन क्यों निकलते हैं कुछ भाइयों के यहाँ पर। देखिए, हम लोग जब अपना birds की पेयरिंग करते हैं तो हम लोग ये ध्यान नहीं रखते हैं और हम लोग गलती ये कर देते हैं कि हम लोग ग्रीन सीरीज़ के बर्ड जो होते हैं उसको लगा देते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादातर बच्चे जो है ग्रीन आते हैं। अब दोस्तों ग्रीन सीरीज़ में कौन-कौन से बर्ड आते हैं, देखिए एक तो wild budgies हो गया जो ग्रीन है, एक जो होता है ग्रीन ऑफलाइन होता है, और दोस्तों इसके अलावा लुटिनो रेड आइज जो होता है वो भी ग्रीन सीरीज़ का है, और येलो में पाइट जो होता है दोस्तों जो कि डोमिनेंट पाइट होता है वो भी ग्रीन सीरीज़ का होता है, और येलो जो भी आपके birds हैं वो भी आपके ग्रीन बच्चे ही निकालने वाले हैं। तो अगर आप अपने birds की जो पेयरिंग कर रहे हैं, अगर उसमें आप येलो, ग्रीन और जो है लुटिनो इन birds को लगाएंगे तो आपके यहाँ पर ग्रीन बच्चे ही मोस्टली आने वाले हैं। तो आप ग्रीन सीरीज़ के बर्ड ना लगाकर अगर आप ब्लू सीरीज़ के बर्ड लगाएंगे, ब्लू सीरीज़ के बर्ड में आते हैं दोस्तों वाइट कलर का जो पाइड होता है, जो रिसेसिव पाइड बोलते हैं वो पाइड, या फिर वॉयलेट कलर का बर्ड, ब्लू कलर का बर्ड, स्काई ब्लू, और ये आप बर्ड लगाएंगे तो आपके यहाँ पर ग्रीन कलर के बच्चे नहीं आएंगे। तो आपको ध्यान रखना होगा कि ये ब्लू सीरीज़ के मेल और फीमेल लगाएं और बिल्कुल आपके यहाँ पर ग्रीन बच्चे नहीं आएंगे। लेकिन अगर आपने ग्रीन सीरीज़ और ब्लू सीरीज़ दोनों को मिक्स किया, यानी आपने कोई मेल या फीमेल ग्रीन सीरीज़ का यानी wild budgies का या ग्रीन ऑफलाइन का या येलो डोमिनेंट पाइट का या लुटिनो लगाया तो दोस्तों भले ही आपने दूसरा बर्ड जो उसके साथ मेल फीमेल जो है ब्लू सीरीज़ का लगाएंगे, लेकिन फिर भी मोस्टली बच्चे जो है ग्रीन ही आने वाले हैं, क्योंकि ग्रीन सीरीज़ जो होती है दोस्तों ये wild budgies का जीन्स होता है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन होने की वजह से ज़्यादातर अपनी तरफ ही कलर को खींचता है और बच्चे ज़्यादातर ग्रीन निकलते हैं। तो आप कोशिश ये करें, अगर आपको ग्रीन बच्चे नहीं चाहिए तो आप ग्रीन सीरीज़ के बर्ड बिल्कुल ना लगाएं, मेल फीमेल ब्लू सीरीज़ के बर्ड लगाएं तो आपके यहाँ पर ग्रीन सीरीज़ के बच्चे नहीं निकलेंगे। हालांकि ग्रीन बर्ड जो होते हैं wild budgies, उनकी ब्लड लाइन स्ट्रॉन्ग होती है, बहुत अच्छी ब्रीड करते हैं, ईजिली बीमार नहीं होते हैं, लेकिन मोस्टली भाई ग्रीन बर्ड को पसंद नहीं करते हैं, वो चाहते हैं हमारे यहाँ ग्रीन बच्चे ना निकलें। तो उसके लिए करना यही होगा कि आपको जो है ग्रीन सीरीज़ का कोई भी मेल फीमेल नहीं लगाना है, ब्लू सीरीज़ के बर्ड लगाएंगे तो आपके पास ग्रीन बच्चे नहीं आएंगे। इसके अलावा दोस्तों आप देख ही सकते हैं कॉलोनी का लुक आपको कैसा लग रहा है। ऑरेंज और वाइट का कॉम्बिनेशन, बर्ड भी अब अच्छे लग रहे हैं, कॉलोनी भी साफ़ सुथरी लग रही है। तो कॉलोनी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को करें लाइक। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Good bye.